गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हो आप सभी। तो दोस्तों आज की पेड क्लास में हम हिंदी कहानी से संबंधित टेस्ट करेंगे, जो कि 50 प्रश्नों से संबंधित ये टेस्ट रहेगा। ठीक है, टोटल हमने 50 क्वेश्चन करने हैं और सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण रहेंगे। जितना भी आपने सिलेबस किया है उसी से संबंधित आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तो चलिए जल्दी से सभी लाइव आ जाएं, फिर शुरुआत करते हैं। वेरी गुड इवनिंग। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, उसने कहा था कहानी के लेखक कौन है? कौन माने जाते हैं? चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी माने जाते हैं। ठीक है, कौन माने जाते हैं? चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी। अब गुलेरी जी ने तीन कहानियां लिखी थी, है ना। कौन कौन सी कहानियां इनकी जो मानी जाती हैं? एक तो मानी जाती है उसने कहा था, दूसरी मानी जाती है सुखमय जीवन, और तीसरी कौन सी है? बुद्धू का कांटा। तो ये तीन कहानियां महत्वपूर्ण हैं जो एग्जाम में अक्सर पूछी जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, सुकुल किसकी रचना है? सुकुल की बीवी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केदारनाथ सिंह है, धर्मवीर भारती निराला या फिर कमल भारती। आंसर चयन करें, क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया, सुकुल की बीवी किसकी रचना है? निराला की। ठीक है, सुकुल की बीवी कैसी होगी? निराली होगी। हाँ जी, देखो अगर निराला की कहानियां पूछी जाए ना तो निराला की एक लीली नाम से भी है। ठीक है, किस नाम से? लीली नाम से है। इसके अलावा आपको सखी पद्मा नाम से भी रचना मिल जाएगी, श्रीमती गजानन शास्त्री नाम से भी निराला की महत्वपूर्ण रचनाएं देखने को मिल जाती हैं। ठीक है, चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। ताई कहानी के लेखक कौन है? बताओ जल्दी से। ताई कहानी के आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी हैं, सुदर्शन जी हैं, प्रेमचंद है या फिर विशंबरनाथ शर्मा। चलिए क्या आंसर जाएगा? ताई का आपसे पूछा है तो विकल्प नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक है, विशंबरनाथ शर्मा जी की ये रचना मानी जाती है। इसके अलावा देखिए इनकी एक महत्वपूर्ण कहानी है रक्षाबंधन। ठीक, तो आप सभी ने ये जरूर नोट कर लेनी है, विशंबरनाथ शर्मा जी की रक्षाबंधन। ठीक है, अच्छा अगर सुदर्शन की आपसे पूछी जाएगी तो सुदर्शन की एक चर्चित कहानी है हार की जीत। ठीक है, कौन सी है? हार की जीत। परिंदे कहानी आपसे पूछा गया है एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन परीक्षा में। निर्मल वर्मा है, राजेंद्र यादव यशपाल या फिर रविंद्र कालिया। बिल्कुल ये बताएं जल्दी से क्या आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, परिंदे किस प्रकार के हैं? निर्मल हैं, तो विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। ठीक है, एक इनकी महत्वपूर्ण कहानी और भी मानी जाती है, कव्वे और काला पानी, ठीक है, किसकी? निर्मल वर्मा जी की। ये अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है। जलती झाड़ी नाम से भी एक इनकी महत्वपूर्ण रचना है। पूस की रात कहानी के लेखक कौन है? बताओ जल्दी से। पूस की रात, सीधा सीधा आंसर जाएगा विकल्प नंबर बी, प्रेमचंद की ये रचना मानी जाती है। प्रेमचंद जी की रचनाओं में देखिए नमक का दरोगा आपको देखने को मिल जाएगा। एक और रचना है इनकी कजाकी, ठीक है, कजाकी नाम से भी एक रचना है। बड़े घर की बेटी है, सोत है, पंच परमेश्वर, सदगति, कफन, बहुत सारी ऐसी इनकी रचनाएं हैं जो कि एग्जाम में पूछी जाती हैं। अच्छा, अगर मैं बात करूं ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की, ये एक दलित कहानीकार माने जाते हैं, ठीक है, तो इनकी कुछ रचनाएं आप नोट कर सकते हैं, जैसे घुसपैठिए नाम से इनकी कहानी थी, बैल की खाल नाम से इनकी कहानी थी, पच्चीस चौका नाम से भी इनकी कहानी महत्वपूर्ण है। अगला देखिए, परमात्मा का कुत्ता किसकी रचना है? बताओ जल्दी से। परमात्मा का कुत्ता आपसे पूछा है, किसकी रचना मानी जाती है? निर्मल वर्मा, मोहन राकेश, विष्णु प्रभाकर या फिर राजेंद्र यादव जी। जल्दी से आंसर दें, सभी के आंसर रुक गए हैं, थोड़ा फास्ट आंसर देना शुरू करें। क्या आंसर हो जाएगा? परमात्मा का कुत्ता मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और इनसे संबंधित एक क्वेश्चन मास्टर कैडर परीक्षा में पूछा ही पूछा जाता है। क्या आंसर जाएगा? विकल्प नंबर बी, मोहन राकेश जी की है। अगर बात करते हैं मोहन राकेश की अन्य कहानियों की, जल्दी से वो भी कहानियां लिख दीजिए, ठीक है। जब भी आपको कोई भी क्वेश्चन मिलता है, अगर आपको उनसे संबंधित और कहानियां रचनाओं के बारे में पता लगता है तो आप जरूर लिखा करें, शेयर करें, ताकि क्या है बाकी सभी को भी इसकी नॉलेज मिल सके, ठीक है, ताकि सभी जो आपके इक्वल आ सके, है ना। और मैं चाहता हूं कि सभी के सभी मास्टर कैडर जॉब पर लगे इस बार तो, ठीक। अच्छा, परमात्मा का कुत्ता आपसे पूछी गई थी, मोहन राकेश की है। इसके अलावा देखिए इंसान के खंडर है, नए बादल हैं, जानवर और जानवर, एक और जिंदगी, फौलाद का आकाश और मलबे का मालिक, ये सभी इनकी क्या है महत्वपूर्ण कहानियां मानी जाती हैं। अगला देखिए, आठ भागों में प्रेमचंद की कहानियां किस नाम से संकलित हैं? किस नाम से संकलित है? मानसरोवर, ज्ञान सरोवर, प्रेमचंद की कहानियां या फिर नमक का दरोगा। आंसर चयन कीजिए, क्या हो जाएगा बताओ जल्दी से, क्या आंसर जाएगा? विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा, मानसरोवर में, ठीक। इंपॉर्टेंट है ये, एग्जाम में पूछा जाएगा आपसे। मानसरोवर का वैसे भी ये क्वेश्चन मास्टर कैडर परीक्षा में पूछा गया था, ठीक है, आठ भाग हैं इसके। अगला देखें, आठवां क्वेश्चन है, यहां पर आपको कहानियां दी गई हैं और इसका अनुक्रम करना है आप सभी ने, ठीक है। तो परिंदे है, राजा निर्वंशीय है, उसने कहा था और एक टोकरी भर मिट्टी, ठीक। तो ये आपको कहानियां दी गई हैं। देखिए दोस्तों, इन सभी कहानियों में एक टोकरी भर मिट्टी सबसे पहले लिखी गई थी माधव सप्रे जी के द्वारा। आप सभी को पता है, बहुत बार मैंने आपको बताया है, ठीक है। और पहली कहानी मानी जाती है 1901 ईस्वी की मानी जाती है, ठीक। कब की मानी जाती है? 1901 की। उसने कहा था 1915 की मानी जाती है, ठीक। राजा निर्वंशिया उन्नीस सौ सत्तावन की मानी जाती है, कमलेश्वर जी की ये रचना है, ठीक है ना। और परिंदे कहानी किसकी है? निर्मल वर्मा जी की, ठीक। कब लिखी गई थी ये? 1960 ईस्वी में, ठीक है। तो नई कहानी से संबंधित ये रचना है, ठीक है। तो आप सभी को ये सारी की सारी चीजें पता होनी चाहिए। अगला देखिए, नौवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कहानी में अति व्यस्त कामकाजी आदमी की असंतुष्ट पत्नी को विषय वस्तु बनाया है? ये क्वेश्चन देखिए पूछा ही जाता है ज्यादातर एग्जामों में। जब भी आप देखिए TGT PGT एग्जाम होगा तो उसमें इस प्रकार का इस, इस क्वेश्चन से संबंधित, ठीक है, आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। बताओ जल्दी से, निम्नलिखित में से किस कहानी में अति व्यस्त कामकाजी व्यक्ति की असंतुष्ट पत्नी को विषय बनाया गया है? ग्रामोफोन का रिकॉर्ड है, नीलम देश की राजकन्या, बाहुबली या फिर दृष्टि दोष। बताओ जल्दी से। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा, ग्रामोफोन का रिकॉर्ड। जैनेन्द्र जी के द्वारा ये लिखी गई रचना मानी जाती है, ठीक है। और बाकी भी ये रचनाएं देखिए जैनेन्द्र कुमार जी की ही हैं। नीलम देश की राजकन्या है, ठीक है। बाहुबली, दृष्टि दोष, बाजेव नाम से महत्वपूर्ण है। फांसी इनका इंपॉर्टेंट जो कहानी संग्रह माना जाता है। वातायन है, ठीक है, कैदी नाम से है, मास्टर जी आदि काफी सारी इनकी रचनाएं या फिर कह लीजिए कहानियां हैं। क्वेश्चन नंबर 10 देखिए, रक्षाबंधन कहानी के लेखक कौन है? अभी हमने बात की थी रक्षाबंधन कहानी की, किसके द्वारा ये लिखी गई थी? विशंबरनाथ शर्मा कौशिक जी के द्वारा ये लिखी गई थी, ठीक है। बहुत अच्छे, सबका आंसर सही बिल्कुल परफेक्ट गया है। I think अभी मुझे लगता है एक भी क्वेश्चन आप में से किसी का गलत नहीं गया, सभी ने आंसर बिल्कुल परफेक्ट बताए हैं। हिंदी कहानी में यथार्थवादी परंपरा की नींव किसने रखी है? यथार्थवाद से संबंधित भी मास्टर कैडर में क्वेश्चन बना है। बंग महिला है जिन्हें राजेंद्र बाला घोष भी नाम से जाना जाता है, प्रेमचंद, यशपाल या फिर राही मासूम रजा।
क्या आंसर हो जाएगा? बहुत अच्छे, विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, प्रेमचंद। ठीक है, यथार्थवादी परंपरा की नींव किसने रखी थी? प्रेमचंद जी ने रखी थी। ठीक है, और बंग महिला का मैंने आपको बताया है, इनका मूल नाम कौन सा है? राजेंद्र बाला घोष। प्रथम महिला कहानीकार के रूप में प्रसिद्ध हैं। दुलाई वाली नाम से इनकी महत्वपूर्ण या फिर कह लीजिए एक प्रसिद्ध रचना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है बारहवां है, मलबे का मालिक है यहां पर, मलबे का मालिक नाम से थी ये। बताओ किससे संबंधित ये कहानी थी? मलबे का मालिक किससे संबंधित थी? भारत पाक विभाजन से संबंधित थी। ठीक है, और ये कहानी किसके द्वारा लिखी गई थी? मोहन राकेश जी के द्वारा लिखी गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, ये वाला क्वेश्चन भी पूछा गया है, घीसू और माधो किस कहानी के पात्र हैं? अल्बम है, परीक्षा, शरणदाता या फिर कफन। बताओ जल्दी से, घीसू और माधो किस कहानी के पात्र आपको देखने को मिलते हैं? बहुत बढ़िया, किसके मिलते हैं? कफन कहानी के मिलते हैं। ठीक है, प्रसिद्ध कहानी है कफन। इसके अलावा देखिए इनकी सोत, पंच परमेश्वर, नमक का दरोगा, ठाकुर का कुआं, नशा, काफी इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं, बूढ़ी काकी है। अगला देखिए, आदमी का बच्चा कहानी का मुख्य पात्र कौन सा है? पहले देखिए आदमी का बच्चा जो ये कहानी है ये यशपाल जी की है। ठीक है, किसकी है? यशपाल जी की ये रचना है। और इसके अंदर आदमी का बच्चा कहानी का मुख्य पात्र कौन माना जाता है? बग्गा साहिब माना जाता है। ठीक, विकल्प नंबर ए जाएगा इसका आंसर। ठीक है, और जबकि मिस्टर सामनाथ भीष्म साहनी की जो रचना थी चीफ की दावत, ठीक है, ये वाला चीफ की दावत का मुख्य पात्र है। अब ये मैंने इसलिए बताया है क्योंकि भीष्म साहनी जी से भी संबंधित आपको क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, क्या स्त्री होना कोई पाप है? उपर्युक्त संवाद किस कहानी से संबंधित है? दुलाई वाली, आकाशदीप, लाल पान की बेगम या फिर परिंदे। चयन कीजिए जल्दी से, क्या स्त्री होना एक पाप है, किसके द्वारा ये लिखित रचना है? सबसे पहले देखिए ये संवाद किसके माने जाते हैं? ये जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा लिखी गई कहानी संग्रह था, कौन सा था? आकाशदीप। इसमें से लिए गए हैं। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। इसका मतलब आपने अच्छे से डीप स्टडी की है, है ना, तभी आपके सभी के आंसर अच्छे जा रहे हैं। आप सभी को पता है जयशंकर प्रसाद जी की कहानियां ग्राम्य है, छाया, प्रतिध्वनि, आंधी, आकाशदीप, इंद्रजाल, बहुत सारी ऐसी रचनाएं हैं जो मैंने आपको करवाई हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सोलहवां है, अंधेर है दस्यु फिर मैं तुमसे प्रेम करती हूं, यह पंक्ति प्रसाद की किस कहानी से ली गई है? आकाशदीप, पुरस्कार, गुंडा या फिर सालवती।
चयन कीजिए जल्दी से। अंधेर है दस्यु फिर मैं तुमसे प्रेम करती हूं, ये पंक्ति जयशंकर प्रसाद जी के आकाशदीप कहानी संग्रह से ली गई है। ठीक है, तो विकल्प नंबर क्या जाएगा? ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सतारवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। आप सभी ने देखिए कहानियां दी गई हैं और उनसे संबंधित पात्र दिए गए हैं, आप सभी को उसे सुमेलित करना है। ठीक है, आकाशदीप का कौन सा पात्र माना गया है? सबसे पहले पता होना चाहिए रचना किसकी है, ये जयशंकर प्रसाद जी की मानी जाती है। ठीक है, बुद्धगुप्त इसका क्या माना जाता है? महत्वपूर्ण पात्र माना जाता है। दिल्ली में एक मौत, इसका कौन सा पात्र है? अतुल नाम से है। ठीक है, कमलेश्वर जी की ये रचना है। उसने कहा था कहानी का पात्र कौन है? बोथा सिंह है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी के द्वारा लिखी गई रचना थी ये। गैंगरीन, गैंगरीन कहानी के जो पात्र हैं मालती हैं, अज्ञेय जी के द्वारा गैंगरीन कहानी लिखी गई थी। ठीक, तो सभी को मैंने आप सभी को बता दिया है और इनके रचनाकार भी बता दिए हैं। अगला देखिए, मुखोटा किस लेखिका का कहानी संग्रह है? मुखोटा आपसे पूछा है, मन्नू भंडारी, मंजुल भगत, ममता कालिया या फिर इंदु बाली। मुखोटा के लेखक कौन माने जाते हैं बताओ? मुखोटा कौन पहनेगा जो काला होगा, ठीक है ना, या कालिया होगा? तो आंसर क्या जाएगा? विकल्प नंबर सी। ऐसे इसको याद रख, रख लीजिएगा, कई बार आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं तो याद नहीं रहता। इनकी एक महत्वपूर्ण रचना है एक अदद औरत, ठीक, और सीट नंबर छह, ये दोनों ही महत्वपूर्ण रचनाएं इनकी मानी जाती हैं। ठीक है, और अगर बात करें मन्नू भंडारी जी की तो इनकी बहुत सारी कहानियां हैं, उनमें से इंपॉर्टेंट है मैं हार गई, त्रिशंकु, यही सच है, एक प्लेट सैलाब नाम से इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं इनकी। अगला देखिए, रक्षाबंधन कहानी के लेखक, यह भी किया था, ठीक है, रिपीट हुआ है, विशंबरनाथ शर्मा कौशिक जी की ये रचना मानी जाती है। अगला देखिए, इसको छोड़िए, बीसवां क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से ओम प्रकाश वाल्मीकि का कहानी संग्रह है, दिव्या स्वप्न है, नमक का कैदी है, उत्तरी है या फिर अपाहिज है। चयन कीजिए जल्दी से ओम प्रकाश वाल्मीकि जी का। यहां पर देखिए उत्तरी की जगह पर छतरी आएगा, ठीक है, क्या आएगा? छतरी। तो ये गलत लिखा हुआ था, इसको सही कर लीजिएगा, दोबारा से देख लीजिए। निम्नलिखित में ओम प्रकाश वाल्मीकि का कहानी संग्रह कौन सा है? दिवा स्वप्न है, नमक का कैदी है, छतरी है या फिर अपाहिज है। क्या आंसर हो जाएगा? विकल्प नंबर सी जाएगा, छतरी नाम से इनका कहानी संग्रह माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, इक्कीसवां है, सचेतर कहानी का प्रवर्तक इनमें से कौन है? जैनेन्द्र है, महीप सिंह, कमलेश्वर या फिर निर्मल वर्मा। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। सचित्र कहानी का कौन सा माना जाता है प्रवर्तक? महीप सिंह माने जाते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें अ कहानी की तो गंगा प्रसाद विमल जी माने जाते हैं। सहज कहानी, सहज कहानी किसकी मानी जाती है? अमृत राय की मानी जाती है। समानांतर कहानी के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? कौन माने जाते हैं? कमलेश्वर। सक्रिय कहानी के कौन माने जाते हैं? राकेश वत्स माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, बाईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कहानी प्रसाद द्वारा रचित नहीं है? नहीं है आपसे पूछा गया है। देखिए ममता है, इनकी कहानी मानी जाती है, सालवती भी है और छाया भी, परंतु सुभान भगत इनकी रचना नहीं है, ठीक है। किसकी नहीं है? सुभान भगत इनकी रचना नहीं मानी जाती, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ये, याद रखिएगा, प्रेमचंद की ये कहानी मानी जाती है सुभान भगत। अगला क्वेश्चन देखिए, तेईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कहानी उदय प्रकाश द्वारा नहीं लिखी गई है? नहीं लिखी गई है, ये जरूर आप याद रखिएगा। तिरिछ है, पाल गोमरा का स्कूटर है, पीली छतरी वाली लड़की या फिर पत्थर गली। आंसर चयन करें क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर क्या जाएगा? डी सही हो जाएगा, पत्थर गली। बाकी देखिए तिरिछ है, पाल गोमरा का स्कूटर और पीली छतरी वाली लड़की, ये सभी किसकी है? उदय प्रकाश की है, परंतु ये कहानी किसकी नहीं है? उदय प्रकाश जी की नहीं है, पत्थर गली, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है चौबीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सी कहानी मोहन राकेश द्वारा रचित है? खोई हुई दिशाएं, मलबे का मालिक, जिंदगी और जोक या फिर जहां लक्ष्मी कैद है। बताओ जल्दी से, जहां लक्ष्मी कैद है, क्या आंसर हो जाएगा? मोहन राकेश के द्वारा लिखी गई रचना कौन सी मानी जाती है? मलबे का मालिक, ठीक है। इसके अलावा देखिए खोई हुई दिशाएं किसकी है? कमलेश्वर जी की है। जिंदगी और जोक किसकी रचना है? अमरकांत की है, ठीक है। जिंदगी और जोक में अमरकांत पिस गए, इसको ऐसे याद रखिएगा। जहां लक्ष्मी कैद है किसकी रचना है? राजेंद्र यादव जी की है, ठीक। अगला देखिए, गदल कहानी के रचनाकार, ठीक है, क्वेश्चन पूछा गया है गदल कहानी के रचनाकार इनमें से कौन है? निर्मल वर्मा है, रांगे राघव, मन्नू भंडारी या फिर उषा प्रेमवदा। क्या आंसर हो जाएगा? गदल कहानी किसके द्वारा लिखी गई थी? रांगे राघव जी के द्वारा लिखी गई थी, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 26 है, जंक्शन कहानी के लेखक, आईएमपी है ये रचना, अच्छे से इसको कीजिएगा। मुक्तिबोध है, अज्ञेय है, दूतनाथ सिंह है या फिर यशपाल है। क्या आंसर हो जाएगा? जंक्शन में जाकर अच्छे अच्छों की क्या हो जाती है? मुक्ति हो जाती है। ठीक है, तो ऐसे इसको आप सभी ने याद रखना है। क्या आंसर जाएगा इसका? मुक्ति बोध सही हो जाएगा। ठीक है, क्या आंसर चला जाएगा? मुक्ति बोध। बहुत अच्छे, सबका आंसर बिल्कुल सही गया। अगला क्वेश्चन देखिए, सत्ताईसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। कथा धारा में संकलित कहानी शरणदाता के पात्र देविंदर लाल और रफीकुद्दीन घर पर बैठकर किसकी आलोचना करते हैं? देश के वर्तमान की, देश के भविष्य की, मुसलमानों की या फिर राजनेताओं की? आपको इस प्रकार का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। बताओ जल्दी से क्या आंसर हो जाएगा, क्या आंसर हो जाएगा? बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, देश के भविष्य की। शरणदाता कहानी किसकी मानी जाती है? तो ये सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी की मानी जाती है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी कहानी जयशंकर प्रसाद की नहीं है? आकाशदीप, प्रतिध्वनि, इंद्रजाल या फिर तवान। क्या आंसर हो जाएगा बताओ जल्दी से। जयशंकर प्रसाद की कौन सी नहीं है? तावान नहीं है। ठीक है, कौन सी नहीं है? तावान नहीं है। ये मुंशी प्रेमचंद जी की ये रचना मानी जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कहानीकारों में किसकी कुछ कहानियां इंस्टॉलमेंट में संग्रहित हैं? निराला जी की, भगवती चरण वर्मा की, भगवती प्रसाद वाजपेयी या फिर पंत जी की। क्या आंसर हो जाएगा? बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर क्या जाएगा? बी सही हो जाएगा, भगवती चरण वर्मा जी की। ठीक है, वर्मा जी की कहानियां मानी जाती है इंस्टॉलमेंट में संग्रहित। अगला क्वेश्चन देखिए, तीसवां क्वेश्चन है, ग्यारह वर्ष का समय कहानी के लेखक कौन है? आईएमपी क्वेश्चन है, एक ही कहानी इन्होंने लिखी थी अपने जीवन काल में, जो कि महत्वपूर्ण कहानी है। आंसर क्या जाएगा? विकल्प नंबर सी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। अगला क्वेश्चन देखिए, इकतीसवां क्वेश्चन है, निम्न कहानी संग्रह में कौन सा कहानी संग्रह अज्ञेय जी का है? परंपरा है, दिवाली है, शरणार्थी है या फिर अमरवल्लरी है? चयन कीजिए जल्दी से, क्या आंसर हो जाएगा? अज्ञेय जी का कहानी संग्रह आप सभी को बताना है, कौन सा माना जाता है, कौन सा नहीं है। ठीक है, ये पूछा गया है आपको। बाकी देखिए, परंपरा है, शरणार्थी है और अमर वलरी है, ये तीनों ही किसके माने जाते हैं? अज्ञेय जी के माने जाते हैं, परंतु दिवाली इनका नहीं माना जाता। ठीक, विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? बी सही हो जाएगा। जो नहीं माना जाता वो आपसे पूछा गया है। ठीक है, अशोक भटनागर जी के नाम से एक रचनाकार थे, उनकी ये रचना है दिवाली। ठीक है, बी जाएगा इसका आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, बत्तीसवां क्वेश्चन है, शेखर जोशी को उनकी किस रचना के लिए उत्तर प्रदेश Hindi संस्थान के महावीर प्रसाद द्विवेदी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? नौरंगी बीमार है, पेड़ की याद, हलवाहा या फिर किस्सागो? बताओ जल्दी से अगर किसी को पता है। क्या आंसर जाएगा इसका? विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, पेड़ की याद। ठीक है, पेड़ की याद नाम से रचना थी। ठीक है, शेखर जोशी जी की ये कहानी मानी जाती है। किसकी? शेखर जोशी जी की। शेखर जोशी जी से संबंधित आपको कहानियां देखने को मिल सकती हैं। इनकी एक महत्वपूर्ण कहानी है, नोट कर लीजिएगा, कोसी का घटवार। ठीक है, कोसी का घटवार ज्यादातर आपको देखने को मिलेगी इनकी रचना। अगला क्वेश्चन देखिए, धूप का एक टुकड़ा कहानी के लेखक कौन है? भीष्म साहनी, राजेंद्र यादव, कृष्णा सोबती या फिर निर्मल वर्मा जी। आंसर चयन करें। धूप का एक टुकड़ा कैसा होगा? निर्मल होगा। जब सुबह के समय आप धूप लेते हो ना तो कितनी अच्छी सी लगती है वो, है ना, निर्मल निर्मल सी लगती है। तो विकल्प नंबर क्या जाएगा? डी सही हो जाएगा, निर्मल वर्मा जी की ये रचना मानी जाती है। ठीक है, अच्छा, इनकी एक लवर्स नाम से भी एक रचना है, ठीक है, कहानी मानी जाती है। कौन सी? लवर्स नाम से। अगला क्वेश्चन देखिए, चौंतीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। प्रेमचंद ने प्रेमचंद की निम्नलिखित में से किस कहानी को आधुनिक विमर्शों में से एक वृद्धावस्था विमर्श के अंतर्गत रखा जा सकता है? बूढ़ी काकी, सदगति, अलगोजा या फिर मुक्ति का यश। चयन कीजिए जल्दी से। देखिए, वृद्धावस्था विमर्श से संबंधित ये कहानी है और बहुत ही मार्मिक दृश्य इसमें पेश किए गए थे। प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी गई ये रचना कौन सी है? बूढ़ी काकी। ठीक है, कौन सी है? बूढ़ी काकी है। अगला देखिए, पैंतीसवां क्वेश्चन है, हामिद प्रेमचंद की किस कहानी का पात्र है? ईदगाह, पूस की रात, गुल्ली डंडा या फिर कफन। हामिद का आपसे पूछा है, बताओ जल्दी से कौन सी है? ईदगाह। बहुत बढ़िया, आप सभी ने पढ़ी होगी, है ना, चिमटे से संबंधित जो कहानी चलती है ये। और इसके अलावा इसके पात्र कौन कौन से हैं? मोहसिन नाम से भी है, अमीना आपसे ज्यादातर पूछा जाता है, महमूद है, नूरे है, अम्मी, ये सभी आ, किस कहानी के पात्र माने जाते हैं? ईदगाह के ही पात्र माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कहानी जयशंकर प्रसाद जी की नहीं है? ठीक है, यहां पर नोट कर लीजिएगा, नहीं है।
ठीक है, इंदुमती ग्राम्य पुरस्कार या फिर आकाशदीप, बताओ जल्दी से कौन सी नहीं है। देखिए इनकी जो मानी जाती है ग्राम्य मानी जाती है, पुरस्कार मानी जाती है, आकाशदीप, लेकिन इंदुमती इनकी रचना नहीं है। किसकी रचना मानी जाती है? इंदुमती किशोरी लाल गोस्वामी जी की। ठीक है, क्या जाएगा? विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा। और देखिए Hindi की प्रथम मौलिक कहानी भी ये मानी जाती है इंदुमती, और ये किस पर, किस नाटक के आधार पर लिखी गई ये कहानी थी? शेक्सपियर के टेम्पेस्ट नामक नाटक के आधार पर लिखी गई ये कहानी मानी जाती है। ठीक है, आधार पर लिखी गई है, ना कि उसका अनुवाद है। तो ये जरूर याद रखिएगा, क्योंकि देखिए सत्य हरिश्चंद्र नाम से एक रचना है, नाटक है, किसका? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का। तो वो भी किसके आधार पर लिखा गया है, जल्दी से बताओ। मौलिक रचना है उनकी, ठीक है, तो उसको ये मत मान लीजिएगा कि ये अनुदित रचना है। ठीक है, अनुदित तो ऐसे मानकर चलिए कि उसका अनुवाद कर दिया, ठीक। तो मौलिक रचना में क्या है, आधार ले सकते हैं, मतलब उसके जैसी कहानी ले सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो खुद से लिखी गई रचना मानी जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, सैंतीसवां क्वेश्चन है, उसने कहा था कहानी का प्रकाशन वर्ष क्या है? 1916, 15, 1917 या फिर 1914। क्या आंसर हो जाएगा बताओ जल्दी से। उसने कहा था, क्या आंसर जाएगा? विकल्प नंबर बी 1915। ठीक है, प्रथम विश्व युद्ध के पृष्ठभूमि पर लिखी यह रचना मानी जाती है। ठीक है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की यह रचना है। इसमें लहना सिंह आपको मास्टर कैडर में पूछा गया था, कौन सा पूछा गया था? लहना सिंह। ठीक है, इसके अलावा देखिए सूबेदारनी है, बजीरा सिंह है, ये जरूर आप याद रखिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन अगर इस बार मास्टर कैडर आता है तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी से संबंधित एक क्वेश्चन बनेगा घुमा फिराकर, ठीक है ना, तो आप सभी ने करना ही करना है वो। रानी केतकी की कहानी किसने लिखी? रानी केतकी की कहानी आपसे पूछा गया है, इसको उदय भान चरित्र नाम से भी जाना जाता है। क्या आंसर जाएगा इसका? विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, इंशा अल्लाह खान जी के द्वारा ये लिखी गई रचना मानी जाती है और ये Hindi की पहली मौलिक लिखित गद्य कथा भी मानी जाती है। ठीक है, दोबारा से सुन लीजिएगा, ये जो रचना है रानी केतकी की कहानी Hindi की पहली मौलिक लिखित गद्य कथा मानी जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, उनतालीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से सुमेलित, सुमेलित नहीं है, सुमेलित नहीं है ऐसा पूछा गया है। देखिए शेखर जोशी जी की रचना दस्यु है, धर्मवीर भारती की सिक्का बदल गया, निर्मल वर्मा की परिंदे, कृष्णा सोबती की बादल बादलों के घेरे। बताओ जल्दी से कौन सी इसके अंदर से सुमेलित नहीं है, बताओ जल्दी से क्या आंसर हो जाएगा।
सिक्का बदल गया किसकी कहानी थी? आप सभी को मैंने बताया था सिक्का बदल गया सोते सोते, ठीक है, तो ऐसे याद रखिएगा। तो आपको क्या बताया था, कृष्णा सोबती की ये रचना मानी जाती है, ठीक है, धर्मवीर भारती की नहीं, तो विकल्प नंबर बी जाएगा इसका आंसर। अगला देखिए चालीसवां क्वेश्चन है, आरंभिक हिंदी कहानी दुलाई वाली का रचनाकार कौन है? ये क्वेश्चन तो मास्टर कैडर का एक तरह से फेवरेट क्वेश्चन बन गया था, है ना। क्या आंसर इसका जाएगा चालीस का? विकल्प नंबर डी, बंग महिला, ठीक है, राजेंद्र बाला घोष नाम से इनको जाना जाता है। इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, देखिए चंद्रदेव से मेरी बातें उन्नीस सौ चार ईस्वी की लिखी रचना है, कुंभ में छोटी बहू, दुलाई वाली और दालिया नाम से भी इनकी महत्वपूर्ण कहानी जो मानी जाती है, रचना मानी जाती है, ठीक है। अगला देखिए, हार की जीत कहानी के रचयिता कौन है? देखिए मैंने आपको ये बताया था कि हार की जीत महाभारत के युद्ध में किस पर टिकी हुई थी? कृष्ण जी के सुदर्शन पर, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि जि, जिसका भी संहार हुआ था वो उस युद्ध में कृष्ण जी के सुदर्शन चक्र के द्वारा ही हुआ था, ठीक है। और हार की जीत किस पर निर्भर करती है? सुदर्शन पर करती है। तो आंसर क्या जाएगा? विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बयालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा कहानीकार ग्रामीण चेतना का नहीं है? देखिए आपको ये क्वेश्चन ऐसे जरूर पूछे जाएंगे, ग्रामीण जीवन से संबंधित या फिर रचनाएं आपको पूछ ली जाएंगी, या तो आपको कहानीकार देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये मार्कंडे हैं, विवेकी राय हैं, शिव प्रसाद सिंह है, निर्मल वर्मा, ये सभी आपको देखने को मिले हैं मास्टर कैडर में। बताओ इसका आंसर क्या जाएगा? चलो इसका आंसर बताना है आप सभी ने, क्या आंसर जाएगा इसका? विकल्प नंबर डी सही हो जाएगा, ठीक है, निर्मल वर्मा, ठीक, क्या जाएगा? निर्मल वर्मा इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एक छोटा सा मजाक किसकी रचना है? बताओ जल्दी से, क्या आंसर जाएगा इसका? बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? विकल्प नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जैनेन्द्र कुमार द्वारा रचित कहानी नहीं है। फांस फांसी है, नीलम देश की राजकन्या है, पाजेब है या फिर अमर वल्लरी। बताओ जल्दी से क्या आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सी कहानी जैनेन्द्र कुमार द्वारा रचित नहीं है? नहीं है आपसे पूछा गया है, कौन सी नहीं मानी जाती? अमर वल्लरी, ठीक है। विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा इसका। अगला देखिए, एक प्लेट सैलाब कहानी की लेखिका कौन मानी जाती है? बताओ जल्दी से। एक प्लेट सैलाब इंपॉर्टेंट है, उषा प्रियंवदा है, मन्नू भंडारी है, कृष्णा सोबती या फिर शिवानी जी हैं। क्या आंसर हो जाएगा? किसकी रचना मानी जाती है? मन्नू भंडारी जी की, ठीक है।
किसकी मानी जाती है? मन्नू भंडारी जी की मानी जाती है। अगला देखिए छियालीसवां क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी कृति प्रतिबंधित रही है? भारत भारती है, बंदिनी है, झांसी की रानी या फिर चिंगारियां? बहुत अच्छे, चिंगारियां। चिंगारियां किसकी कहानी मानी जाती है? बताओ जल्दी से, ये भी चिंगारियां किसकी कहानी थी, बताइए जल्दी से। इंपॉर्टेंट है ये, एग्जाम में पूछी जाती है चिंगारियां नाम से, ठीक है। अगला देखिए सैंतालीसवां क्वेश्चन है, जगदम्बा बाबू गांव आ रहे हैं कहानी संग्रह किस कथा लेखिका का है? बताओ जल्दी से, किसका माना जाता है? बहुत बढ़िया, चित्रा मृदुगल का, ठीक है। विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? डी नहीं होगा, सी जाएगा, ठीक है। चित्रा मृदुगल का माना जाता है ये। क्वेश्चन देखिएगा, तीसरी कसम फिल्म किस लेखक की कहानी पर बनाई गई है? प्रेमचंद, फणीश्वरनाथ रेणु, चंद्रधर शर्मा गुलेरी या फिर जैनेन्द्र कुमार। आंसर क्या हो जाएगा इसका? बहुत अच्छे, विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? वेरी गुड, विकल्प नंबर बी जाएगा, फणीश्वर नाथ रेणु जी, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 49 है, प्रेमचंद की अंतिम कहानी थी कौन सी थी? ईदगाह, कफन, ठाकुर का कुआं या फिर बड़े घर की बेटी। चयन करें जल्दी से, आंसर क्या हो जाएगा? अंतिम कहानी आपसे पूछा गया है, कौन सी मानी जाती है? कफन कहानी मानी जाती है। बहुत बढ़िया, 1936। अच्छा ये बताइए, ये पूर्ण कहानी थी या अपूर्ण थी, ये भी बताओ, बताओ जल्दी से। अगर अधूरी थी तो ये किसने लिखी थी, ये भी बताओ, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको पूछ लिया जाएगा। अपूर्ण थी ये तो चलिए आप सभी ने बता दिया, किसके द्वारा पूरी की गई थी ये बताओ जल्दी से। हाँ बहुत बढ़िया, इनके बेटे अमृत राय जी ने, बहुत अच्छे, अमृत राय जी के द्वारा ये पूर्ण की गई थी, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। अगला देखिए फिफ्टियथ क्वेश्चन जो कि अंतिम क्वेश्चन है, हत्या नामक कहानी के लेखक कौन है? अज्ञेय हैं, जैनेन्द्र कुमार, मुक्तिबोध या फिर प्रेमचंद। बताओ जल्दी से क्या आंसर हो जाएगा। हत्या नामक कहानी के लेखक कौन माने जाते हैं? कौन माने जाते हैं जी? बहुत अच्छे, जैनेन्द्र कुमार माने जाते हैं, ठीक, विकल्प नंबर बी जाएगा। तो ये क्वेश्चन 50 आपके कंप्लीट हुए हैं, है ना। होप सो, मुझे लगता है आप सभी के ऑलमोस्ट सही होंगे, एक दो क्वेश्चन को छोड़कर, क्योंकि वो कुछ टफ क्वेश्चन थे, है ना, कुछ अलग से क्वेश्चन पूछे गए थे। और इस प्रकार के मास्टर कैडर में देखिए एक आधा क्वेश्चन तो आपको ऐसे देखने को मिलेगा, कम से कम 8-10 ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आपको ऐसे देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए ठीक है, फिर बाय बाय सभी को, अपना ख्याल रखें और 8 बजे वाली क्लास में मिलते हैं फिर।